सब्सक्राइब कीजिए BRkrafting channel को, बेल आइकन को क्लिक करें और देखिए fashion and home making video सबसे पहले।
Hi friends, welcome back to my channel B R crafting. Friends, जैसा कि आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा hairband है और इसे हमने बनाया है घर पे, वो भी बचे हुए कपड़ों से। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा वीडियो। जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारे पास बचा हुआ एक फैब्रिक है, ये बचे हुए ब्लाउज का फैब्रिक है और काफ़ी स्ट्रेचेबल है। तो सबसे पहले इसे हमें कट करेंगे। देखिए ये जो फैब्रिक है इधर से बिल्कुल नहीं ये स्ट्रेच हो रहा है, ये इस साइड से स्ट्रेच हो रहा है। तो लेंथ हमें इस साइड से ही लेनी है ताकि अच्छे से स्ट्रेच हो और सिर में हमें डालने में आसानी हो। तो इस तरीके से हम इसे डबल फोल्ड कर लेंगे और पहले यहाँ से कपड़े को हम बराबर कर लेंगे। तो अब हम hairband का मेजरमेंट लेंगे। अब देखिए कपड़े को रॉन्ग साइड से हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और ये वाला जो हिस्सा है उसको हम सिल लेंगे। तो देखिए स्ट्रेच करेंगे इस तरीके से कपड़े को और धागे को भी हम इसी हिसाब से फैला लेंगे ताकि जब कपड़ा स्ट्रेच हो तो धागा टूटे नहीं। अच्छे से हमने इसको स्ट्रेच कर लिया है। अब किनारे पे नोट लगा लेंगे और आप सिलाई देख सकते हैं किस तरीके की हुई है कि जब हम इसको hairband के लिए यूज़ करेंगे तो ये इस तरीके से फैलेगा, सिलाई भी हमारा जो है वो भी फैलेगा। तो अब हम किनारे पे एक नोट लगा लेंगे। तो देखिए सिलाई लगा लिया हमने। अब इसे सीधे की तरफ ऐसे पलट लेंगे। अब इन दोनों को हम एक साथ जॉइंट लगाएंगे। तो फिर से हम इस तरीके से उल्टे साइड से आधे दूर तक हम ऐसे करेंगे और इन दोनों को एक साथ मिला लेंगे और फिर पूरे राउंड में हम एक सिलाई लगाएंगे। इतना हम एक इंच छोड़ देंगे लास्ट में सीधे साइड पलटने के लिए। अब देखिए यहाँ पे हमने एक इंच छोड़ दिया है और फिर इस धागे को यहाँ पे हम फिक्स कर लेंगे और एक टाइट नोट लगा देंगे। अब देखिए यहाँ से हम इसे सीधे भाग की तरफ खींचेंगे। तो ये हमारा hairband बनकर तैयार है। अब ऊपर की तरफ हम एक फ्लावर लगाएंगे इसको डेकोरेट करने के लिए। फ्लावर बनाने के लिए यहाँ पे हमने दो इंच जितनी चौड़ी एक पट्टी काट ली है। इसे हम डबल फोल्ड करेंगे। फिर से हम इस पर इस तरीके से सिलाई लगाते जाएंगे।
नीचे की तरफ हमने ऐसे सिलाई लगा लिया है। अब इस धागे को हम खींचेंगे और फिर इसे हम जॉइंट लगा लेंगे। यहाँ पे हमने एक नोट लगा लिया और धागे को फिक्स कर लिया। अब ये वाला जो दोनों हिस्सा है इसको हम एक साथ जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने फ्लावर बना लिया है। अब इसे हम अपने hairband में अटैच करेंगे। अब देखिए ये जो hairband है उसमें जो हमने सिलाई की है उसे हमने नीचे की तरफ रखा है, ऊपर की तरफ ये प्लेन वाले हिस्से को रखेंगे और ये जो हमने जॉइंट लगा है इसके ऊपर ही हम फ्लावर को अटैच करने वाले हैं। तो सबसे पहले सुई धागा लेंगे, एक सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर। देखिए धागे को हम बीच में लेके आएंगे और फिर फ्लावर्स को हम अटैच करेंगे इस तरीके से। धागे को ऊपर की तरफ हमने खींच लिया है। अब एक मैच करता हुआ हमने यहाँ पे मोती लिया है और इसको भी हम इस तरीके से डालेंगे सुई में। फ्लावर्स के दूसरे साइड हम सुई धागे को डालेंगे और फिर ऐसे नीचे की तरफ निकाल लेंगे। अब नीचे की तरफ टाइट नोट बना के फ्लावर्स को और मोती को हम फिक्स कर लेंगे। hairband बनकर तैयार है। आपने देखा किस तरीके से हमने बचे हुए कपड़े से ये hairband बनाया मैचिंग का, और बाहर से हमने कोई भी एक्स्ट्रा सामान इसमें खरीद के ऐड नहीं किया। आपके पास भी अगर कोई ऐसी फैब्रिक बची हो तो आप भी ज़रूर ट्राई करें और अपने बेबी को सजाएं। वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा हमें लाइक करें, कमेंट्स करें वीडियोस पर, शेयर करें वीडियोस को। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.